नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube channel TV show videos में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। देवों के देव महादेव मोहित रैना के बारे में आप क्या जानते हैं? टीवी की दुनिया में कई सीरियल ऐसे हुए जिन्होंने अपने सितारों को ऐसे मुकाम पर पहुंचा दिया जहां से वह घर घर में रच बस गए। कुछ ऐसी ही कहानी mohit raina की है जिन्होंने टीवी सीरियल देवों के देव महादेव में भगवान शिव का किरदार निभाया था और हर किसी के दिल में अपनी जगह बना ली थी। 14 अगस्त 1982 के दिन जम्मू में जन्मे mohit raina आज भले ही किसी पहचान के मोहताज नहीं हैं, लेकिन उनकी जिंदगी का एक दौर ऐसा भी रहा जब उन्होंने एक्टिंग की दुनिया में आने के बारे में सोचा तक नहीं था। कश्मीरी पंडितों से ताल्लुक रखने वाले mohit raina ने अपनी पढ़ाई लिखाई जम्मू के केंद्रीय विद्यालय से की, वहीं यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू से ग्रेजुएशन किया। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि अपने लुक्स से फैंस को दीवाना बनाने वाले mohit raina एक जमाने में 107 किलो के थे। जब उन्होंने मॉडलिंग में अपना करियर बनाने का प्लान बनाया तब उन्होंने 29 किलो वजन कम किया था। इसके बाद उन्होंने साल 2005 के दौरान ग्रासिम मिस्टर इंडिया मॉडलिंग प्रतियोगिता में हिस्सा लिया और टॉप 5 कंटेस्टेंट में जगह बनाई। बता दें कि मोहित असल जिंदगी में लाइमलाइट से दूर रहना पसंद करते हैं। गौर करने वाली बात यह है कि एक्टिंग की दुनिया में कदम रखने से पहले mohit raina Hyundai Motors के शोरूम में काम करते थे। उनके पास ग्राहकों को कारों की जानकारी देने और सेल्स आदि की जिम्मेदारी थी। मोहित ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत अंतरिक्ष सीरियल से की थी। हालांकि उन्हें पहचान टीवी शो देवों के देव महादेव से मिली। इसके अलावा वह बंदिनी, 21 सरफरोश, सारागढ़ी 1897 और चक्रवर्ती अशोक सम्राट आदि सीरियल में भी अपनी दमदार अदाकारी दिखा चुके हैं। वहीं वह डॉन मुथुस्वामी से बॉलीवुड में भी कदम रख चुके हैं। मोहित अपने कामकाज के साथ-साथ अपनी निजी जिंदगी को लेकर भी सुर्खियों में रहे। दरअसल जब वह देवों के देव महादेव सीरियल में भोलेनाथ का किरदार निभा रहे थे, तब सीरियल में पार्वती देवी का किरदार मौनी रॉय ने निभाया था, जो छोटे पर्दे की नागिन के नाम से मशहूर हैं।
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उस वक्त मोहित और मौनी एक दूसरे के काफी करीब आ गए थे। हालांकि दोनों ने इस रिश्ते को लेकर कभी कोई बयान नहीं दिया। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।